उत्रप्रदेश में लेकपाल भरती का रिजल्ट आने के बाद सुल्तानपुर के एक परिबार में दोहरी खुसी बढ़ गई है लेकपाल के पत्प जहां सेना से रिटाइट पिता ने सफलता हासल की है वहीं बेटी ने लेकपाल परिक्षा में पहले प्रयास में ही बाजी मार ली है पिता पुत्री का एक साथ लेकपाल के पत पर चैन होने से परिबार में दोहरी खुशी आई है देरसल बलदी राय तहसील शेत्र के पूरे जवाहर तिवारी गाउं के एक पिता और पुत्री ने एक साथ लेकपाल का एक्साम क्रैक कर लिया है पिता रवेंद तरपाथी इंटरमीडियर की परिक्षा के बाद 19 साल की उम्र में ही सेना में भरती हुए नौकरी में रहती हुए उन्होंने 2004 में सतना तक की परिक्षा पास की इसके बाद भाई डेटायड हुए तो अपनी बेटी प्रियात्रपाथी संग लखनों में बैंकिंग सेक्टर की तयारी में जुट गए इस दौरान उन्होंने अपनी बेटी के साथ S.B.I.P.O की प्री परिक्षा पास कर ली लेकिन मेंस नहीं कर पाई फिर 2021 में उनका चैन यूपी पुलिस में उपनिरक्षक के पत पर हुआ लेकिन परिवार के साथ रहने की वज़े से उन्होंने जॉइनिंग नहीं की बरहाल जो भी हो अब उनका सेलेक्षन लेकपाल पत पर हुआ है पूरे गाउं में खुशी का माहूल है और पिता और बिटिया रानी की खूब बहवाई हो रही है आर्मी में 30 साल सर्विस करने के बाद मार्च 2019 में रिटायर हुआ था और उसके बाद आने के बाद मुझे मेरे पिता जी प्रेरित करते रहते थे कि इतनी सारी बेकेंसिया इस गोवर्मेंट में निकलती हैं और आपका कोटा है आप उसके लिए ट्राई करते रहिए चुकि आप में हुना रहे हमने उनकी बातों से अमल लिया और तैयारी सुर कर दी तरह दिन रात मेहनत किया मेरे पापा आज्मे में हैं तो मेरे सबसे बड़े जो इंस्पिरेशने वही रहे हैं क्योंकि मैं मतलब मैं उनके वह एक्जाम भी क्लेर हो गया थे तो मुझे उनसे बहुत जादा इंस्पिरेशन मिल थी मेरा एक्जाम मेरी मतले महनत में कहने के कमी है।